Hello everyone, welcome to Quant Study. मैं आपका जीए का लेक्चर जो सब्जेक्ट है वो करवा रही हूँ आपको JKSSB की recruitment के लिए। अभी मैं आपको INDIAN GEOGRAPHY करा रही हूँ और side by side capital state करवा रही हूँ। मैं ऑलरेडी दो लेक्चर्स ले चुकी हूँ INDIAN GEOGRAPHY पे, तो अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो आई विल हाईली रिकमेंड कि आप पहले वो जाकर देख लीजिए। Uh, मेरे साथ साथ SAMBHAV सर भी जीए की क्लासेस ले रहे हैं। ये सेक्शन हमारा 40 मार्क्स का है तो बहुत स्कोरिंग है and I I am suggesting you कि आप इस सेक्शन को अच्छे से करके जाइएगा और मैं अश्योर करती हूँ कि आपकी सिलेक्शन पक्का से हो जाएगी अगर ये सेक्शन आपका अच्छे से प्रिपेयर्ड है तो। Okay, before starting the video I will request you all, कोई भी अगर नया है इस चैनल पर तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जिसने अभी तक नहीं किया है वो भी सब्सक्राइब कर लीजिए। अदर देन दैट जो भी हमारे सोशल मीडिया के लिंक्स हैं वो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हैं, आप प्लीज़ उन्हें भी जाकर ज्वाइन कर लीजिए ताकि चैनल से रिलेटेड जो भी अपडेट्स हैं वो आपको मिलती रहें। आज हम लोग क्या देखेंगे, आज हम लोग हिमालयन रिवर्स देख रहे हैं और नॉर्दर्न प्लेन्स देख रहे हैं। मैंने इससे पहले आपको इंडिया और उसके माउंटेन्स करवा दिए हुए हैं। ओके, सो हमारे इंडिया में जो रिवर्स हैं वो मेनली दो ग्रुप्स में डिवाइडेड हैं, हिमालयन रिवर्स और पेनिनसुलर रिवर्स। हिमालयन रिवर्स मतलब जो हिमालय से आती हैं और पेनिनसुलर रिवर्स जो, जो हमारे साउथ इंडिया में जो रिवर्स फ्लो होती हैं वो, ठीक है। जो हिमालयन रिवर्स होती हैं ना, अब इसके बारे में देख लेते हैं। ये देखिए, इसके तीन हमारे मेजर हिमालयन रिवर्स हैं। एक जो ये वाला पार्ट है इंदस रिवर, फिर गंगा रिवर और उसके बाद यहाँ से ये जो यहाँ से आ रही है पूरी ब्रह्मपुत्रा रिवर। ये देखिए, ये है गंगा और ये यहाँ से आती हुई ब्रह्मपुत्रा, ठीक है। तो ये तीन रिवर्स हैं हमारी जो मेनली हिमालयन रिवर्स में आती हैं। तो आज हम इन्हीं के बारे में पढ़ेंगे। हिमालयन रिवर्स देखिए, तीन मेजर रिवर्स हैं यहाँ पर। कौन कौन सी, अभी मैंने आपको बताया, गंगा, इंदस और ब्रह्मपुत्रा, ठीक है। ये कंपैरेटिवली लंबी हैं साउथ इंडिया वाली जो भी रिवर्स हैं, जिन्हें हम पेनिनसुलर रिवर्स भी बोलते हैं, ठीक है। हिमालयन रिवर्स जो हैं उनको पेरिनियल रिवर्स भी बोला जाता है। क्यों? क्योंकि आ, ये स्नो जब मेल्ट होती है ना तो उससे ये रिवर्स जनरेट होती हैं, वो उन रिवर्स का ओरिजिन है। जो तीनों रिवर्स हैं वो किसी ना किसी ग्लेशियर या कहीं से हाई पॉइंट से आ रही हैं हिमालय से, जहाँ पे स्नो की मेल्टिंग से इस रिवर में हमेशा ही पानी रहता है, इसलिए इसे पेरिनियल रिवर्स बोलते हैं। और ऑफ कोर्स रेनफॉल होता है तो वो भी इस रिवर के फ्लो को बढ़ाता है।
तो अब रिवर का तो आपको पता चल गया, रिवर क्या होता है कि अगर एक कोई स्ट्रीम ऑफ वाटर है, ठीक है, तो उसको रिवर बोल दिया जाता है। बट रिवर जो है अगर वो अपनी ट्रिब्यूटरीज के साथ अगर हम उसको ग्रुप कर दें तो हम उसको रिवर सिस्टम बना देते हैं, ठीक है। तो हम हिमालयन रिवर्स को हिमालयन रिवर सिस्टम की तरह से ही पढ़ते हैं। ओके, सो आज का देख लेते हैं हमारा पहला, ये देखिए पहला है हमारा इंदस रिवर सिस्टम। तो अगर आप ध्यान से देखें तो इंदस जो है हमारी वो यहाँ चाइना से निकल रही है, ठीक है। चाइना से निकलते हुए ये हमारी इंदस रिवर पाकिस्तान में एंटर होते हुए यहाँ से अरेबियन सी में चली जाती है। और इसकी कुछ ट्रिब्यूटरीज हैं। ट्रिब्यूटरीज और डिस्ट्रीब्यूटरीज दो चीज़ें हैं जो रिवर के आस्पेक्ट में इंपॉर्टेंट होती हैं। ट्रिब्यूटरीज वो होती हैं जो छोटी-छोटी रिवर्स एक बड़ी रिवर को जाकर मिल जाती हैं, उसके फ्लो में मिल जाती हैं, उसको बोलते हैं ट्रिब्यूटरीज। मतलब उन्होंने अपना कुछ पार्ट ट्रिब्यूट किया है एक बड़ी फिगर में, ठीक है। और डिस्ट्रीब्यूटरीज क्या होगी कि जो एक रिवर से निकल कर छोटी-छोटी स्ट्रीम्स बन जाती हैं रिवर्स की, वो होती हैं डिस्ट्रीब्यूटरीज, क्योंकि उसने उस रिवर ने अपने आप को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया in different areas. Okay, so ये जो है ये इंडस की ट्रिब्यूटरीज हैं। कौन-कौन सी है? जेहलम, ठीक है, ये देखिए ये है जेहलम, फिर उसके बाद ये चिनाब, ये रावी, ठीक है, फिर ये छोटी सी ब्यास है, और फिर ये सतलुज है। और ये सारी मिल जाती हैं पाकिस्तान में जाके, और उसके बाद ये वहाँ से बहते हुए अरेबियन सी में मिल जाती हैं। ओके, सो अब इसी रिवर के बारे में पढ़ लेते हैं। देखिए तो हमारी इंदस रिवर को हम सिंधु रिवर भी बोलते हैं, ठीक है। इसकी जो लेंथ है वो twenty two thousand eight hundred eighty kilometres है। इसका सोर्स क्या है? कैलाश रेंज, जो कि तिब्बत में है, मानसरोवर लेक में। उसके बाद इसका डेस्टिनेशन क्या है? अरेबियन सी। अभी मैंने आपको बताया इसकी ट्रिब्यूटरीज को हम पंचनाद बोलते हैं। क्यों? क्योंकि इसकी फाइव ट्रिब्यूटरीज हैं, इसलिए उन्हें पंचनाद बोला जाता है। कौन कौन सी है? झेलम, जिसे हमारी लोकल लैंग्वेज में वितस्ता बोला जाता है, चिनाब जिसे चंद्रभागा भी बोला जाता है, रावी जिसे इरावती भी बोला जाता है, ब्यास जिसे बिपाशा भी बोला जाता है, और सतलुज जिसे सताद्रु भी बोला जाता है। तो आपको इनके जो अदर नेम्स हैं वो भी याद रखने हैं। आपको इन सब ट्रिब्यूटरीज की लेंथ याद करने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ ये पता होना चाहिए कि जो सतलुज है इसकी लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी है और इसकी जो लेंथ है वो वन थाउजेंड फिफ्टी किलोमीटर्स है, ठीक है। और आपको पता होगा कि इंडिया और पाकिस्तान में इंडस इंडस वाटर ट्रीटी हुई थी, क्योंकि इंडस जो है वो इंडिया से गुजरते हुए पाकिस्तान में एंटर करती है। तो इंडिया और पाकिस्तान में 1960 में एक ट्रीटी हुई थी जिसमें इंडिया को उस अग्रीमेंट के हिसाब से सिर्फ इंडस का ट्वेंटी परसेंट जो पानी है वो यूज़ करना अलाउ है। ओके, सो इंडस, झेलम और चिनाब का जो हमारा इंडिया है वो सिर्फ ट्वेंटी परसेंट पार्ट यूज़ कर सकता है। चलिए अपनी आगे देख लेते हैं। हमारी जो ट्रिब्यूटरीज हैं, जो हमारी झेलम है वो वेरीनाग से निकलती है, ठीक है, और इसके ऊपर जो डैम या हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है वो कौन सा, उरी है। चिनाब जो है वो बारालाचाला पास से निकलती है और इसके ऊपर डैम कौन सा है, दुलहस्ती। रावी और ब्यास जो हैं ये दोनों रोहतांग पास से निकलती हैं और सतलुज जो है वो मानसरोवर के पास से निकलती है और इसके ऊपर भाखड़ा नंगल डैम। आपको बताना है कि भाखड़ा नंगल डैम जो है वो किस लिए फेमस है। भाखड़ा नंगल डैम इसके ऊपर बना हुआ है। ओके, चलिए अपनी नेक्स्ट रिवर सिस्टम के बारे में देख लेते हैं। हमारा नेक्स्ट रिवर सिस्टम है गंगा रिवर सिस्टम। ये हमारा सब बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमारी मेजर नॉर्दर्न प्लेन्स जो हैं वो गंगा से ही हमारी अफेक्टेड हैं। गंगा जो कि हमारी उत्तराखंड से बहते हुए वेस्ट बंगाल तक जाती है, वहाँ तक जो है हमारा नॉर्दर्न प्लेन्स एक्सटेंडेड है, जो कि मैं आपको आगे बताऊंगी भी, कोई बात नहीं। तो गंगा की जो सोर्स है वो क्या है, गंगोत्री, ठीक है, जो कि उत्तराखंड में है, गोमुख में, ठीक है, और कहाँ से निकलती है, कुमायूं हिमालय से, ठीक है। उसके बाद डेस्टिनेशन क्या है इसकी, Bay of Bengal. But but आपको आगे पता चलेगा कि गंगा सीधे जाके बे ऑफ बंगाल में नहीं मिलती है, ये ब्रह्मपुत्रा के साथ मिलकर इकट्ठी होकर ये बे ऑफ बंगाल में मिलती है, ठीक है। आ, इस इसको भागीरथी भी बोलते हैं। उसके बाद देवप्रयाग में क्या होता है कि तीन, ये देखिए ये अलकनंदा है, ठीक है, और भागीरथी है और एक और होती है मंदाकिनी, ये तीनों जाकर देवप्रयाग में मिलती हैं, ठीक है, और उसके बाद वहाँ से आगे गंगा शुरू होती है। आई होप आपको समझ आ गया होगा। देखिए मैं आपको फिर से बताती हूँ, ये देखिए यहाँ पर अगर हम देखें ये भागीरथी, ठीक है, ये अलकनंदा और मंदाकिनी, ये तीनों जाकर कहाँ मिलती हैं, देवप्रयाग में, ठीक है, देवप्रयाग में जाके ये तीनों मिलती हैं और उसके बाद वहाँ से आगे हमारी गंगा शुरू होती है, ठीक है। आई होप आपको समझ आ गया होगा। चलिए आगे पढ़ते हैं इसके बारे में।
तो अभी तक तो आपको ये पता चला कि भागीरथी, अलकनंदा और मंदाकिनी को मिलकर गंगा बनती है देवप्रयाग में, ठीक है। उसके बाद इलाहाबाद में क्या होता है, इलाहाबाद में यमुना भी जाकर गंगा से मिल जाती है, जो कि गंगा की लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी है, ओके। और जो यमुना है वो कहाँ से निकल रही है, यमुनोत्री ग्लेशियर से। अब लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज और अभी तक मैंने आपको बताया कि ट्रिब्यूटरीज होती हैं, ओके। अब देख लेते हैं कि लेफ्ट बैंक और राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज क्या होती हैं। तो देखिए, मान लो ये गंगा है, ठीक है, तो जो इसके लेफ्ट साइड से जो जो भी रिवर्स इसके साथ आके मिल रही हैं, that are left bank tributaries, जो इसके लेफ्ट बैंक पे आके मिल रही हैं, और जो राइट बैंक से मिल रही हैं वो राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं, ठीक है। आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। जो लेफ्ट साइड से आके मिल रही हैं वो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं, जो राइट साइड से आके मिल रही हैं वो right side right bank tributaries हैं, ठीक है। तो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज कौन कौन सी है, रामगंगा, गंडक, कोसी, घाघरा, हाँ घाघरा और गोमती। और राइट बैंक ट्रिब्यूटरी कौन सी है, सोन। कोसी जो है ना, कोसी को सॉरो ऑफ बंगाल भी बोला जाता है, क्योंकि कोसी जो रिवर है वो बहुत ही ज़्यादा फेमस है अपने फ्लड्स के लिए। इस रिवर में बहुत ज़्यादा फ्लड्स आते हैं जब हमारा मानसून का मौसम आ जाता है, तो इसलिए इसको सॉरो ऑफ बिहार भी बोलते हैं, ओके। तो मैं आपको दिखा देती हूँ, ये देखिए, ये रही हमारी गंगा। तो यहाँ से भागीरथी, भागीरथी और अलकनंदा जाके मिल गई देवप्रयाग में, और वहाँ से शुरू होगी हमारी गंगा। ये जो मैंने पिंक लाइन से बनाया है ये सारी की सारी हमारी गंगा है, ठीक है। अब यहाँ से ये देखिए, मैं कलर चेंज कर लेती हूँ। ये देखिए यहाँ से आ रही थी हमारी यमुना आ रही थी, और ये भी आकर हमारी कहाँ मिल गई है, ये देखिए यहाँ पर आकर हमारी यमुना कहाँ मिली, इलाहाबाद में, जिसे संगम भी बोलते हैं, ठीक है। ये मिल गई। अब इसके बाद लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज कौन सी है, जो यहाँ से लेफ्ट बैंक से इसके आएंगी, है ना, जो इसके लेफ्ट बैंक से आएंगी वो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं। तो देखिए कौन कौन सी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज मैंने अभी आपको बताई, तो आप उसे इस मैप में ढूंढिएगा कि कौन कौन सी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज मैंने आपको बताई। जैसे गोमती बताई मैंने आपको, रामगंगा बताई मैंने आपको, ठीक है, घाघरा बताई मैंने आपको, ठीक है। वैसे ही राइट साइड राइट बैंक ट्रिब्यूटरी में मैंने आपको सोन बता दिया। तो ये आपकी हो गई लेफ्ट बैंक और राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज, और ये कहाँ पे जाके मिल जाती है, बे ऑफ बंगाल में, ठीक है। ये एक और नाम आपको यहाँ पे दिखेगा, फराका बैरेज। इसके बारे में आपको पढ़ना है इस वीडियो के ख़त्म होते ही कि फराका बैरेज क्या है और ये किस नदी पे बना हुआ है, ठीक है।
देखिए अब आगे चलते हैं, गंगा रिवर सिस्टम के बारे में पढ़ते हैं। गंगा कहाँ कहाँ से फ्लो होती है? उत्तराखंड, यूपी, एमपी, छत्तीसगढ़, बिहार, झारखंड और वेस्ट बंगाल तक जाती है, ठीक है। ये आ, ये भागीरथी और हुगली में आगे बाइफरकेट हो जाती है वेस्ट बंगाल में जाके। मतलब कि जब ये वेस्ट बंगाल पहुंचती है ना, तो ये क्या होती है, ये एक भागीरथी बन जाती है, एक हुगली नदी बन जाती है, और एक जो इसका पार्ट है वो कहाँ, बांग्लादेश में एंटर होते ही इसका नाम क्या बन जाता है, पद्मा, ठीक है। अब देखिए गंगा ब्रह्मपुत्रा डेल्टा जो है वो लार्जेस्ट डेल्टा है वर्ल्ड का। गंगा की टोटल लेंथ कितनी है, 2530 किलोमीटर्स। गंगा बेसिन का एरिया ये आपको इतना याद रखने की ज़रूरत नहीं है। और हरिद्वार में से गंगा माउथ तक, मतलब हरिद्वार से लेके जब तक गंगा बे ऑफ बंगाल में नहीं चल जाती, वो सारी जो सॉइल है वो क्या है, फर्टाइल है और अलुवियल सॉइल से फर्टाइल है। अलुवियल सॉइल हमारी सबसे बेस्ट मानी जाती है जो हमारा वेजिटेशन है उसके लिए। ओके, तो देख लेते हैं आप ब्रह्मपुत्रा रिवर सिस्टम को। देखिए ब्रह्मपुत्रा रिवर सिस्टम में इसका सोर्स कहाँ से है, डंग ग्लेशियर, ठीक है, चेम चेमायंग डंग ग्लेशियर जो कि मानसरोवर में है, ठीक है। उसके बाद तिब्बत में इसको सांगपो बोलते हैं। उसके बाद ये देखिए यहाँ से ये तिब्बत से निकल रही है, आते ही यहाँ पे इसे मिलेगा नमचा बरवा पर्वत, और नमचा बरवा पर्वत से ये साउथ वेस्ट मुड़ जाती है, ठीक है। आपको इस मैप में दिख रहा होगा ना। और आ, इंडिया में एंटर होते ही इसका नाम क्या हो जाता है, दिहांग, ठीक है। इंडिया से पहले इसका नाम क्या होता है, सांगपो। इंडिया एंटर होते ही इसका नाम हो जाता है दिहांग। उसके बाद दिहांग जो है साथ, उसके बाद दिबांग और लोहित के साथ मिलकर क्या बन जाती है, ब्रह्मपुत्रा। फाइनली ये उसके बाद बांग्लादेश में एंटर होती है, जहाँ पे इसका नाम हो जाता है जमुना, ठीक है। और ये पद्मा, पद्मा मैंने आपको क्या बताया था, गंगा का नाम है। जब पद, जो गंगा है वो बांग्लादेश में जाती है तो वहाँ पर उसका नाम क्या है, पद्मा। तो ये जमुना और पद्मा जो हैं वो इकट्ठे मिलते हैं और उसके बाद बे ऑफ बंगाल में ये चले जाते हैं, यहाँ से ये बे ऑफ बंगाल में ड्रेन हो जाते हैं। ओके, अब इसकी राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज देख लेते हैं। सुबनसिरी, कामेंग, मनस और संकोश। लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज कौन सी है, बुरी दिहांग, धनसारी और कलंग। ओके, माजुली जिसके बारे में मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया हुआ है, माजुली इसका लार्जेस्ट रिवराइन आइलैंड है। रिवराइन आइलैंड मतलब कि जो आइलैंड रिवर के बीचों बीच हो वो रिवराइन आइलैंड होता है, ठीक है। तो लार्जेस्ट रिवराइन आइलैंड है और इसकी टोटल लेंथ जो है वो 2900 किलोमीटर्स है। ओके, तो आइए ब्रह्मपुत्रा को देख लेते हैं। ये देखिए ब्रह्मपुत्रा, मैंने आपको बताया ये कहाँ से, यहाँ से निकलते हुए, यहाँ से निकलते हुए ये यहाँ पर आती, जैसी इंडिया में यहाँ एंटर होती है तो ये दिहांग बन जाती है, ये दिबांग और लोहित के साथ मिलकर यहाँ से आगे ब्रह्मपुत्रा बनती है। ब्रह्मपुत्रा से यहाँ आगे जब ये यहाँ पहुँचती है, ये बांग्लादेश का पार्ट है ना, जैसे ये बांग्लादेश में पहुँचती है तो ये क्या बन जाती है, पद आ, नहीं पद्मा तो गंगा है, ये बन जाती है जमुना। ओके, सो यहाँ पर ये ये देखिए ये आ रही थी हमारी पद्मा, ये आ रही थी हमारी पद्मा, इसके साथ मिलकर ये दोनों यहाँ पर बे ऑफ बंगाल में, यहाँ पर ये डेल्टा बनाते हैं अपना बांग्लादेश में, और यहाँ पर ही लार्जेस्ट डेल्टा है गंगा ब्रह्मपुत्रा का, और यहाँ पर ये बे ऑफ बंगाल में ड्रेन हो जाते हैं। ओके, चलिए अब देख लेते हैं अपनी नॉर्दर्न प्लेन्स को, क्योंकि हमारी ये तीन रिवर्स ही मिलके नॉर्दर्न प्लेन को बनाती हैं। तो जो भी एरिया जो था, जो इंडस, ब्रह्मपुत्रा और गंगा कवर करते हैं, वो हमारा बन जाता है नॉर्दर्न प्लेन्स। ठीक है, तो देखिए कुछ पार्ट राजस्थान का, पंजाब, हरियाणा, कुछ पार्ट उत्तराखंड का, फिर उसके बाद उत्तर प्रदेश पूरा ऑलमोस्ट, बिहार पूरा, झारखंड थोड़ा सा, थोड़ा वेस्ट बंगाल ऑलमोस्ट पूरा, असम और थोड़ा सा मेघालय जो है ये मिलकर क्या बनाता है हमारे नॉर्दर्न प्लेन्स को। अब देखिए हमारे नॉर्दर्न प्लेन्स भी तीन आ, में डिवाइडेड हैं, तीन टाइप्स में डिवाइडेड हैं। जो इंदस जिसे ड्रेन कर रही है दैट इज़ पंजाब प्लेन्स, उसके बाद गंगा प्लेन्स जहाँ तक गंगा है, और उसके बाद जो ब्रह्मपुत्रा से बनते हैं प्लेन्स उनको हम ब्रह्मपुत्रा प्लेन्स बोलते हैं। तो यही इस मैप में डिपिक्टेड है। ठीक है, तो इंदस, गंगा और ब्रह्मपुत्रा से हमारे तीन रिवर सिस्टम्स बनते हैं जिससे हमारे नॉर्दर्न प्लेन्स बनते हैं। नॉर्दर्न प्लेन्स में मैंने आपको आगे भी बताया कि अलुवियल सॉइल होती है मोस्टली, जो कि एग्रीकल्चर एग्रीकल्चरली बहुत ही प्रोडक्टिव मानी जाती है। ठीक है, और ये पार्ट जो है वो बहुत ही प्रोडक्टिव है। अब देख लेते हैं नॉर्दर्न प्लेन्स के भी ना डिफरेंट रीजन्स हैं। ठीक है, तो आ, पहले हम पंजाब प्लेन्स वगैरह के बारे में पढ़ लेते हैं। देखिए पंजाब प्लेन्स किससे बनता है, मैंने आपको बताया इंडस और उसकी ट्रिब्यूटरी से बनता है, जो कि झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास और सतलुज है। और इस सेक्शन को में जो है दोआब्स बहुत ज़्यादा हैं। ठीक है, दोआब्स क्या होते हैं, जो रिवर्स मिलके जो हमारा एक एरिया बना देते हैं उसको हम दोआब बोलते हैं। जो जब भी दो रिवर्स मिलती हैं तो जो वो एरिया होता है जिसकी वजह से वो फर, फर्टाइल हो जाता है उसको दोआब बोलते हैं। ओके, तो गंगा प्लेन्स जो हैं वो घाघर से लेके तीस्ता रिवर्स तक एक्सटेंडेड हैं, और उसके बाद पर्टिकुलरली असम में ब्रह्मपुत्रा प्लेन है। अब मैं यहाँ पे आपको ज़्यादा इसलिए नहीं पढ़ा रही हूँ क्योंकि मैंने ऑलरेडी आपको इन तीनों रिवर सिस्टम्स के बारे में बता दिया है और ये कहाँ कहाँ पे फ्लो करती हैं, तो नॉर्दर्न प्लेन्स में ज़्यादा इसके बारे में है नहीं है। ओके, तो अब देखते हैं कि इसमें हमारी जो रीजन्स हैं वो कैसे डिवाइड होते हैं। देखो नॉर्दर्न प्लेन्स जो है ना, यहाँ पर थे शिवालिक्स, ठीक है, शिवालिक्स के नीचे से ही हमारा नॉर्दर्न प्लेन शुरू हो जाता है। तो जैसे ही शिवालिक्स हमारे ख़त्म होते हैं तो हमारा एक रीजन आता है जो कि पत्थरों से भरा हुआ होता है। तो जब भी यहाँ से हमारी जो रिवर है, हमारी रिवर जब यहाँ से आती है तो ये इन पत्थरों से जो होती है कवर हो जाती है पूरी, और ये जो हमारी रिवर है ये अंडरग्राउंड चली जाती है, इन पत्थरों के नीचे नीचे चली जाती है। और जैसे ही ये जो कोर्स पत्थर हैं ये ख़त्म होते ही हमारी रिवर जो है वापस से ऊपर आ जाती है, मतलब सरफेस पे आ जाती है तराई रीजन में, ठीक है। उसके बाद तराई रीजन से आगे जाते जाते रिवर जो है हमारी बहने लगती है। अब रिवर के साइड पे अगर ये हमारी रिवर है, ठीक है, तो इसके साइड पे दो लेयर्स बन रही हैं, एक ये और एक ये, ठीक है। जो ये वाला पार्ट है ना, हमारा पिंक वाला पार्ट, वो क्या है कि रिवर का जो पुराना वाला सिल्ट है ना वो पीछे पीछे जमता जाता है, इसलिए उसे हम भंगर बोलते हैं। और जो जो लेटेस्ट होता है उसका जो भी डिपॉजिट्स होते हैं रिवर के, जो कि हाईली फर्टाइल होते हैं, उसको हम खद्दर बोलते हैं। तो रिवर के बिल्कुल पास जो रीजन होएगा उसको खद्दर बोलते हैं। देखिए जो रिवर के बिल्कुल पास होएगा उसे खद्दर बोलते हैं, और जो उससे थोड़ा सा दूर होएगा उसको बंगर बोलते हैं। उसके बाद तेराई रीजन और बाबर रीजन, आई गेस आपको अब समझ आ गया होगा। देखिए बाबर रीजन जो होता है वो मेनली जो होता है नैरो बेल्ट ऑफ पेबल्स होता है, जो कि शिवालिक के बाद एक शिवालिक के ही पैरेलल एक नैरो सी बेल्ट बनती है। उसके बाद तेराई रीजन आता है, क्योंकि यहाँ पे रिवर्स वापस से री मर्ज कर जाती हैं, इसलिए ये वेट और मार्शी है, ठीक है। उसके बाद बंगर जो है वो ओल्ड अलूवियल है, क्योंकि मैंने आपको बताया कि रिवर से जो दूर है थोड़ा रीजन, वहाँ पर पहले के जो सेडिमेंट्स हैं वो सब जमे होते हैं, तो इसलिए वो ज़्यादा फर्टाइल नहीं होते हैं और थोड़े कोर्स होते हैं, बिल्कुल फाइन अलूवियल नहीं होती है। और खद्दर जो है वो न्यू डिपॉजिट्स हैं अलूवियल के, क्योंकि ऑब्वियसली जो रिवर से न्यू न्यू सेडिमेंट्स आ रहे हैं वो रिवर के पास पास ही रहेंगे, तो उससे हम खद्दर बोलते हैं। आज की स्टेट देख लेते हैं। पहली स्टेट है छत्तीसगढ़, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ की कैपिटल है रायपुर, ये रही छत्तीसगढ़ हमारी। इसमें 27 डिस्ट्रिक्ट्स हैं, इसे राइस बाउल ऑफ इंडिया भी बोला जाता है। यहाँ पर दो मेजर रिवर्स हैं, महानदी रिवर और रिहान रिवर। यहाँ पर मेजरली छत्तीसगढ़ किसके लिए फेमस है? अपनी स्टील प्रोडक्शन के लिए। 15% स्टील जो है छत्तीसगढ़ में हमारे होता है, ठीक है। उसके अलावा मोस्टली जो मिनरल्स हैं वो यहाँ पर पाए जाते हैं। स्टेट एनिमल जो है वो बफलो है। स्टेट फ्लावर जो है वो मायना है। उसके बाद बायोस्फीयर रिजर्व जहाँ यहाँ पर जो है वो अचानक मार अमरकंटक है, ठीक है। उसके बाद नेशनल पार्क्स जो है इंद्रावती, कंगर और गुरु घासीदास, ये तीनों नेशनल पार्क्स यहाँ पर अवेलेबल हैं। यहाँ पर कुछ जोग्राफिकल इंडिकेशंस हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे कि Dhokra, Bastar wooden craft, Bastar iron craft और चंपा सिल्क साड़ी, ठीक है। और टाइगर रिजर्व यहाँ पर इंद्रावती है। नेक्स्ट स्टेट देख लेते हैं अपनी। नेक्स्ट स्टेट है हमारी गोवा। गोवा तो आप लोगों को सबको पता ही होगा। गोवा की कैपिटल है पानाजी या फिर पंजिम, ठीक है। डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर दो हैं। ये mainly pearl of the east बोला जाता है इसको, pearl of the Orient. Smallest state है इंडिया की और सबसे रिचेस्ट स्टेट है इंडिया की as per capita, GDP per capita, ठीक है। दो मेजर रिवर्स यहाँ की जो है वो है जुआरी और मंडोवी, और स्टेट बर्ड है बुलबुल, स्टेट फ्लावर है जैस्मिन, स्टेट एनिमल है गौर। यहाँ पर जो जीआई जो जोग्राफिकल इंडिकेशन है वो है फेनी। उसके बाद नेशनल पार्क्स हैं, एक ही है यहाँ पे भगवान महावीर, जिसे मौलम नेशनल पार्क भी बोला जाता है। वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज जो हैं वो है Bondla, Chorao islands, Cotighan Cotighan wild life sanctuary, Mhadei wild life sanctuary और नेत्रावली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ठीक है। और इस यहाँ पर एक marine protected area, marine protected area मतलब जहाँ पर किसी को भी जाना अलाउड नहीं है, वो भी है, उसका नाम है Chorao island. Okay, with this I complete my lecture. आज भी मैं आपके लिए कुछ क्वेश्चंस लेकर आई हूँ। ये क्वेश्चंस आपको सॉल्व करने हैं। इनमें से कुछ के आंसर्स आपको आज के लेक्चर में ही मिलेंगे और कुछ आपको जाकर ढूंढने पड़ेंगे। तो आई होप आपको आज का लेक्चर समझ में आया होगा। अगर कोई भी डाउट रहेगा आप नीचे कमेंट कर दीजिएगा, और अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करके बता दीजिएगा। Thank you so much, God bless you and keep studying hard.